इरान युद की टैंशन के बीच तुर्की के राश्वपती ने नितनियाहू को नई धमकी देती है प्रेसिडेंट एर्दुआन ने इसराइल को दुनिया का दुश्मन बताते हुए बहुत जल्ड आक्शन लेने का ऐलान किया है अल्बानिया दौरे पर पहुँचे अर्दुआन की तरह इरान भी अब अरब देशों की गोल बंदी में जुटा हुआ है इस बीच साओधी क्राउन प्रिंस मुहमद बिन सल्मान की एक तस्वीर ने अमेरिका को दहला दिया है लेबनेन की तरफ से हेजबुला द्वारा दागे गए मिसाइल रॉकेट लगातार इसराइल को परिशान कर रहे हैं कुछ ऐसे मिसाइल या रॉकेट होते हैं जिनको हम जाने देते हैं उन पर अपने संसाधन को खर्च नहीं करते कई सारी कबरें यहाँ पर देखिए तबाह हो गई है एक रॉकेट आके गिरा है जिसकी वज़े से तबाही का जो मंजर है आप देख सकते हैं यहाँ पर देखिए जैसे बम के धमाकों के साथ बेरूत की तस्वीर बदल रही है जैसे जैसे रॉकेट की बोचार से तलवीव की शकल बदल रही है उतनी ही तेजी से खाड़ी में खेमे बदल रहे हैं इसराइल के खिलाफ मोस्ट पावफुल ग्रूप बन रहा है इस ग्रूप में होड ये लगी है कि जल से जल एरान से दोस्ती की जाए और इसराइल के साथ अमेरिका को हद में लाया जाए कई तस्वीरें हैं जिन्होंने अमेरिका और इसराइल की टेंशन बढ़ा दिये तस्वीर नमबर वन देखिए जहां तुरकी नेवी का शिप लिबनान में एंट्री कर रहा है शिप पर तुरकी के किलर कमांडो आक्शन मोड में दिख रहे हैं दूसरी तस्वीर अलबानिया से आई है जहां प्रेजिडेंट अरदुआन इसराइल विरोधी गुट के विस्तार के लिए पहुँचे है तीसरी तस्वीर तो ऐसी है जिसने इसराइल और अमेरिका दोनों का थर्रा दिया है सौधी अरब के रियाद में क्राउन प्रिंस सल्मान से इरान के विदेशमंद्री की मुलाकात ने अरव वर्ल्ड में नए समीकरण पर मोहल लगा दी है वार जोन में दिख रहे बारूदी तहलके से ज्यादा तपिशन तस्वीरों में है तहरान में जल रहे इसराइल और अमेरिका के जंडे क्या कह रहें क्या इरान ने सौधी अरब को साथ लिया है क्या खाड़ी के सभी पाउरफुल नेशन पर खामिनेई की अपील असर कर गई है सौधी क्राउन प्रिंस मुहम्मद बिन सल्मान और इरान के विदेश मंतरी अब्बास अराक्ची की मीटिंग में युद्ध तनाव पर चर्चा हुई है प्रिंस सल्मान ने इरान के विदेश मंतरी से वार टेंशन कम करने का वादा भी किया है साओधी प्रिंस से मीटिंग के बाद इरान के विदेश मंतरी कतर का दोरा करेंगे खाडी में अमेरिका के सबसे करीबी दो मुल्क साओधी अरब और कतर को माना जाता है अगर ये दोनों देश इरान के खेमे में गए तो इसराइल का बचना मुश्किल होगा वजए ये भी है कि तुर्की जैसा ताकतवर देश अरब वर्ड में फूट डाल कर खुद को खलीवा साबित करने में लगा है डिश्राइल में इसराइल मेजा मेजाली मि जोड इसरे मिज्म एन एंचेल्मिक टेले कि ओर देलाएं साली कॉप एंद एक मेजिए उधर डिप्लॉमेसी फ्रंट पर इजराइल जैसे जैसे ट्राप में फस्ता दिख रहा है के बेहद करीब एक गाउं में हूँ जहां आठ अक्टूबर को दो पहर एक बजे एक साथ कई दरजन रॉकेट से हिजबुल्ला ने हमला किया था और उनके निशान आप अब भी गाउं में जो घर है उनकी दिवारों पर देख सकते हैं छोटे छोटे छेद यहां पर हुए है हलाकि जो रॉकेट है वो गिरा था दूसरी बिल्डिंग पर यह देखिए सामने की जो बिल्डिंग है उस पर रॉकेट गिरा था और उसकी वज़ज़ से दिवारें काली पड़ गई हैं हजबुला के हमले में इसराइल को भारी नुकसान हुआ है आईडियेफ के टॉप कमांडर को नईम कासिम के लड़ाकों ने धेर कर दिया है इसराइल पोसिस की आलन बिल्डिंगेट की 5030 वी बिटालियन के साजट मेजर रोनी गनिजाते हजबुला के हमले में मारे गए हैं ग्राउंड बैटल में अब तक हजबुला ने इसराइल के 12 सोल्जर्स को धेर किया है अपने अफसर की मौत के बाद इसराइल ने हजबुला के दो कमांडर मार डाले हैं जिसमें एक एहमद मुस्तगा, अलहाज, अली और दूसरा मुहम्मद अली हमदान बताये गया है इसराइल के दोनों टॉप कमांडर अंटी टैंक पूर के कमांडर थे, दो टॉप कमांडरों की मौत का बदला लेने के लिए इसराइल के खबरिस्तानों को भी बारूट से पाड़ दिया यहां की धार्मिक मानता के मुताबिक उनको भी शांती नहीं है और आप यहां पर देखिए कि यह पूरा कबरिस्तान तूटा फूटा है यहां पर देखिए यह गवाही दे रही है तस्वीरे कि लोग जो है वो यहां पर अपने प्रियजनों को देखने आ रहे हैं जिनको ये खबर पता लगी है कि कबरिस्तान के उपर रॉकेट हमला हुआ है वो लोग अपने प्रेजनों की देखिए यहाँ पर कबरें देखने आ रहे हैं और लोग यहाँ पर लगातार जो अटेक हुआ है रॉकेट से उसको देखने आ रहे हैं हिजबुला फाइटर इसराइल के किर्याच शमोना से आगे बढ़कर अब बैथ हिलेल और मयान बारूच तक मार कर रहे हैं गैली ली में हिजबुला के रॉकेट के छर्रे से छलनी दिवारें हर जगा देखी जा सकती हैं हिजबुला के हमलों में आई तेजी की वज़ा से रदवान फोस के नए कमांडर की तैनाती है इसराइल मीडिया के मुताबिक रदवान फोस के पूर्फ कमांडर हैतम अली तबातबाई को हिजबुला के मिलिटरी ओपरेशन का चीफ बनाए गया है हैतम अली के साथ मिलिटरी लीडर्शिप में जिहाद काउंसिल के मेंबर मुहम्मद हैदर को भी सैन्ने ओपरेशन का जिम्मा सौपा गया है वहीं हाशिम सैफुद्दीन की मौत के बाद हिजबुला की पॉलिटिकल विंग का चीफ अब नईम पासिम को बनाए गया है नए कमांडरों की यही तिकड़ी नेतन याहू से नसरल्ला की मौत का बदला लेगी लेकिन अमेरिका के रहते ये मुम्किन नजर नहीं आ रहा है सूपर पावर्ण ने इसराइल को इतने हतियारों से लैस कर दिया है कि उसे युद्ध में परास्त करना हिजबुल्ला तो क्या कैई देशों के भूते की बात नहीं ब्राउन यूनिवर्सटी के कॉस्ट ओफ वार प्रोजेक्ट की एक नई रिपोर्ट से पता चला है कि अक्तूबर 2023 से अब तक अमेरिका ने इसराइल पर 22.76 बिलियन डॉलर खर्च किये है अमेरिके हतियारों के आपूर्ती में लगबग 57,000 तोप खाने के गोले तोपों के लिए 36,000 राउंड गोला बारूर, 20,000 M4A1 राइफले, 14,000 आंटी टैंक मिसाइले और 8,700 MK 82 500 पाउंड बं शामिल है इसराइल के लडाकू जैट हो या फिर डिफेंस सिस्टम सब के सब सूपर पावर के बजट से चल रहे है इसराइल के आइरन डोम और डेविट स्लिंग एर डिफेंस सिस्टम के लिए अमेरिका ने 4 बिलिएन डॉलर आइरन बीम लेजर एर डिफेंस सिस्टम के लिए एक दिशमलव 2 बिलिएन डॉलर की मदद दी है अमेरिका ने इसराइल को 14,100 MK 84 अंगाइड दो हजार बं 3,000 जॉइन डाइरेक्ट अटाक मुनीशन डम्टु स्मार्ट बंब ट्रांसफॉर्मर किट 3,000 हेलफायर मिसाइल 2,600 धाइसो पाउंड जीबियू 39 छोटे बंब 1,800 M141 बंकर बस्टर बंब 36,000 नाइट वुजन डिवाइस 200 स्विच ब्लेड ड्रोन 100 से ज्यादा स्काइडियो एक्स ड्रोन और 75 जॉइंट लाइट टेक्टिकल वेहिकल भी दिये है इसराइल को एमेरजंसी डिलिवरी के लिए 4.4 बिलियन डॉलर का बजट अलग से रखा गया है यानि पूरी दुनिया एक तरफ और इसराइल एक तरफ अमेरिका इसराइल के साथ युद्ध में है हर तरफ से है चाहे हत्यार हो चाहे बाहूबल हो चाहे आटम बम हो इसराइल को जिसकी जरूरत होगी सुपर पावर वो देगा लेकिन युद्ध में कभी भी इसराइल को जुकने नहीं देगा अमेरिका की यही गारंटी नेतनियाहू को सभी दुश्मनों से भिढ़ने की पावर देती है सूपर पावर का इसराइल के साथ खड़े रहना उसकी जीत और वजूद दूनों के लिए जरूरी भी है वन्ना बारूत के धेर पर बैठे इसराइल को इरान और तुर्की जैसे दुश्मन देश कभी भी जला कर राह कर सकते हैं इरान ने एक अक्टूबर को इसराइल पर 200 मिसालों से हमले करके सभी को चौका दिया था तब से दुनिया भर के वार एक्सपर्ट्स ये देखने को बेचेन है कि इसराइल इरान से बदला कैसे लेता है अब लगभग 9 दिन बाद इसराइल ने ऐसा दावा किया है जो इरान के ताबूत में आकरी कील साबित हो सकती है इरान पर इसराइल बहुत बड़ा हमला करने जा रहा है और उसकी तैयारी पूरी हो चुकी है हमले को तैयार इसराइल देखते रह जाओगे खामनेई एक अक्तूबर 2024 को भले ही इरान ने इसराइल पर 200 बलिस्टिक मिसाइल इंदाक कर दुनिया को चौका दिया हो लेकिन अब इरान के मिसाइल हमले के 9 दिन बाद खबर आ रही है कि इसराइल अब इरान का हाल हिजबुल्ला और हमास से भी बुरा करने जा रहा है इसराइल में पिछले 9 दिनों से एक ऐसे हमले की खौफनाक और भयानक तयारी चल रही है जिसके बारे में शायद इरान को पक्के तोर पर पता नहीं है इसराइल के प्रदान मंतरी नेतन याहू इरान पर हमला करने को लेकर अमेरिकी राष्टपती बाइडन से 50 मिनट तक बाच्चीत कर चुके हैं इधर इसराइल के रक्षा मंतरी यॉव गैलेंट ने इरान पर हमले का ऐसा इशारा किया है जिसने पूरे मिडलीस्ट में हडकम मचा कर रख दिया है दावा किया जा रहा है कि इसराइल के इस हमले की बनक मिलने के बाद से इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई की रातों की नीद उल गई है जरा देखे इसराइल के रक्षा मंतरी यॉव गैलेंट ने क्या कहा है क्या हुआ और कैसे हुआ यॉफ गैलन का ये बयान इसराइल पर इरान के मिसाइल हमलों के जवाब में आया है सूत्रों की माने तो इसराइल इरान के प्रमुक तेल ठिकानों को निशाना बनाने की योजना बना रहा है माना जा रहा है कि यह हमले इरान के अर्थविवस्ता को गहरा नुक्सान पहुचाने के लिए होंगे क्योंकि इरान की बड़ी आर्थिक ताकत उसके तेलशेत्र है इसके अलावा इसराइल इरान के परमानू ठिकानों पर भी बहुत बड़ा हमला कर सकता है पचास मिनट में हुई सीक्रेट डील उला दो इरान के अट्मी ठिकाने लगबख सौ घंटे से दुनिया भर की मीडिया में ये दावे किये जा रहे हैं कि इरान ने जमीन के नीचे एक बहुत बड़ा परमानू परिक्षन किया है दावा किया जा रहा है कि इसराइल ने पिचले 120 घंटे में इरान में आय भुकम और परमानू बंका परिक्षन के दावों का सीक्रेट पता कर लिया है इसलिए बाइडन और नेतनियाहू ने 50 मिनट तक पून पर बाच्चीत के दौरान लगभग फाइनल कर दिया है कि अब इरान को 200 मिसाईल हमलों का जवाब जबरदस तरीके से दिया जाएगा बहले ये कियास लगाए जा रहे थे कि अमेरिका इसराइल पर दबाओ बना चुपा है कि वो इरान के परमानू ठिकानू को दबाओ नहीं करेगा लेकिन जब से अमेरिका को खूफिया जानकारी मिली है कि इरान ने भुकम की आड में एटमी परिक्षन ही किया है तब से अमेरिका अब इसराइल को उसके एटमी ठिकानों पर हमला करने की हरी जंडी दे चुका है ऐसा सूत्रों के जरीए दावे किये जा रहे हैं अब ये भी जान लीजे कि इरान ने 5 अक्तूबर को क्या किया था इसराइल के साथ बढ़ते संगर्ज के बीच 5 अक्तूबर को इरान के सिमनान प्रांथ में रिक्टर पैमाने पर 4.6 तीवरता का भुकम दर्ज किया गया भुकम का केंद्र कथित तोर पर सतह से लगबग 10 किलो मिटर नीचे और एक इरानी न्यूकलियर एनरजी प्लांट के गरीब था इरान के सिमनान प्रांथ के कावीर रिगिस्तान में इरान ने परमानू परिक्षन किया है ऐसे अब दावे किया रहे है भुकम के समय और परमानू सुविधा के करीब होने के कारण इस बात की अटकले लगाई जा रही है कि एरान ने परमानू बम का परिक्षन किया है दावों के मताबिक भुकम का केंदर सतह से लगबग 10 किलो मिटर नीचे और एक इरानी न्यूकलियर एनरजी प्लांट के करीब था भुकम के दौरान जिस तरहां की लहरे जमीन में उठती है यह लहरे वैसी नहीं थी यह लहरे वैसी थी जैसी न्यूकलियर विस्पोर्ट के बाद जमीन पर चलती है इसलिए दुनिया भर के रक्षा एक्सपर्स और वज्जानिक ये दावा कर रहे है कि एरान ने परमानू परिक्षन किया है इरान ने इन दावों का खंडन नहीं किया है जिसमें दावा किया जा रहा है कि इरान ने आटम बम का टेस्ट किया है यूनिट 9900 का वार प्लैन इरान पर अद्रिश्य हमला इरान पर इसराइल एक बड़ा हमला करने जा रहा है इसमें हवा और समुंदर के रास्ते सबसे बड़े भीशन हमले होंगे एक अक्तूबर को जब इरान ने बलिस्टिक मिसाइलों से इसराइल पर हमला किया था तो उस वक्त इरान की हाइपरसॉनिक मिसाइल पते 1 और पते 2 ने इसराइली से ने ठिकानों को काफी नुकसान मौचाया था उस वक्त इसराइल का एर डिफेंस सिस्टम, आयरन डोम, एरो 2, एरो 3 और डेविट सिलिंग सभी इरानी मिसाइलों को रोक नहीं पाये थे लेकिर इसराइल के रक्षामंत्री का साब कहना है कि इरान का मिसाइल हमला नाकाम रहा है और अब हम उन पर हमला करने जा रहे हैं ज़रा देखे इसराइल डिफेंस पोस्स की जासूसी यूनिट 9-9-0-0 को लेकर रक्षामंत्री यॉफ गैलिंट क्या कह रहे हैं खबरों के मुदाबिक इसराइल के रक्षामंत्री यॉफ गैलिंट ने आईडियेफ की खूफिया यूनिट 9-9-0-0 के कमांडर्स से बातचीत किये दावा किया गया है कि इरान पर जबरदस्थ हमले का प्लैन आईडियेफ की खूफिया यूनिट 9-9-0-0 ने बनाया है बैलिस्टिक मिसाइलों से इसराइल पर हमले का निद्रित किया था खबरे ये भी है कि आईडियेफ की खूफिया यूनिट 9-9-0-0 का वार प्लैन इतना जबरदस्त है कि इसराइल के रक्षामंत्री ने इशारों ही इशारों में कह दिया है कि इसराइल अब इरान पर ऐसा हमला करने जा रहा है कि इरान को पता ही नहीं चलेगा कि क्या हुआ कब हुआ और कैसे हुआ अब सवाल उकता है कि क्या इसराइल से 2000 किलोमेटर गुरी पर मौजूद इरान पर हमला करना इतना असान होगा क्योंकि इरान की मिसाइल पावर जबरदस्त है इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई भी 4 अक्तूबर को दावा कर चुके हैं कि इरान का मिसाइल हमला शानदार रहा है लगबग 5 साल बाद हजारों इरानियों के बीच में खामनेई ने एलान कि ये तो अभी इसराइल ने इरान का मिसाइल ट्रेलर देखा है अगर जरूरत पड़ी तो इरान इसराइल के वजूद को मिटाने के लिए बहुत बड़ा मिसाइल हमला कर सकता है अब ऐसे हालात में सवाल उटता है कि क्या इसराइल इरान पर भीशन हमला करने का जोके मुठा सकता है इसराइली मीडिया के मुटाबक अगर इसराइल हमला नहीं करेगा तो आने वाले 5-10 सालों में इसराइल का वजूद ही मिठ जाएगा और अगर इसराइल इरान को तभा कर देता है तो इसराइल अगले 10 सालों में पूरे मिडिली स्ट में सूपर पावर बन जाएगा